सो हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Soni kitchens में। और आप सभी के लिए मैं छोले की रैसिपी, वाइट चने की रैसिपी मैं आप सभी के लिए लेके आ चुका हूँ। आप लोगों ने कई बार मुझसे पूछा था, कुछ लोगों ने कमेंट में भी पूछा है, और कुछ लोग जब मैं समोसे के साथ छोले बनाता हूँ अपनी शॉप पे या फिर जहाँ मैं काम करता हूँ वहाँ पे बनाता हूँ, तो वहाँ पे कुछ लोग मेरे पास आते हैं रैसिपी पूछने छोले की। तो उन सभी दोस्तों के लिए मैं अपलोड कर रहा हूँ इस वीडियो को। इस वीडियो को मैं अपलोड कर रहा हूँ सभी भाइयों के लिए जो बार बार मुझसे छोले की रैसिपी पूछते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे।
तो चने बनाने के लिए सबसे पहले हमने लिया है वाइट चने। तो यहाँ पे वाइट छोले मैंने लिया है, उसको रात भर के लिए भिगा के रखना है और भिगाने के बाद ये फूल के कुछ इस तरह से दिखने लग जाएगा। तो आप इसको अगर दो घंटे के लिए भिगाना चाहते हो तो गर्म पानी में भिगा दो, दो घंटे में भी इतना ही ऐसे ही बिल्कुल हो जाएगा। तो ये बिल्कुल रेडी है। अब इसको हम उबालने के लिए रख देते हैं। तो यहाँ पे मैंने उबालने के लिए गर्म पानी करने के लिए रख दिया है पानी पतीले में, और यहाँ पे इसी में मैंने डाल दिया छोले अपने। और इसमें हम कुछ चीज़ें और डालेंगे। तो यहाँ पे halwai style जब हम बनाते हैं तो इसमें आलू भी ज़रूर मैश करके डाला जाता है, तो आलू भी इसी में डाल देते हैं ताकि बॉयल हो जाए इसी में। और इसमें मैंने एक चम्मच नमक डाल दिया है और उसके बाद थोड़ा सा अजवाइन इसके अंदर हम हाफ टी स्पून या जो भी अब जितना भी डालना चाहो क्रश करके थोड़ा सा डाल देंगे। उसके बाद जब थोड़ा सा बॉयल होने लग जाए तो उबाल आ जाए पानी में, तो हम यहाँ पे डाल देंगे मीठा सोडा। और ये मैंने एक टीस्पून डाला है। तो यहाँ पे मैंने जब उबल जाता है तो थोड़ा सा डाल दे सूखे आंवले। जब एक बार उबाल आ जाए तो सूखे आंवले मैंने डाल दिया। अब इसको थोड़ा सा हिलाएंगे और उसके बाद ढक्कन से कवर करके इसको उबलने के लिए रख देंगे। तो ढक्कन थोड़ा सा खुला रखें, थोड़ा सा खुला इसलिए रखना है, अगर पूरा ढक दिया तो इसके जो छोले के छिलके हैं वो निकल जाएंगे, तो इसलिए हमने छिलका नहीं निकालना। उसके बाद मैंने इसके तड़के के लिए रखा है एक कढ़ाई और उसमें डाला है दो से तीन चम्मच, ये देखिए दो टेबल स्पून, दो तीन टेबल स्पून ये तेल है, मस्टर्ड ऑयल मैंने यूज़ किया, आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हो। उसके बाद मैंने इसमें डालूंगा थोड़ा सा जीरा। जब थोड़ा सा तेल गर्म हो जाए तो जीरा डाल दें इसमें, और उसके बाद जब जीरा थोड़ा सा भुन जाए तब यहाँ पे मैंने अपने सारे इंग्रेडिएंट कट करके रखे हैं मैंने, जैसे ये लहसुन, मिर्चें, प्याज, अदरक, टमाटर। तो यहाँ पे लहसुन को सबसे पहले हमें भूनना है, गार्लिक यहाँ पे डाल देंगे हम। जब जीरा थोड़ा सा भुन जाए तब यहाँ पे लहसुन को डालें। तो ये मैं आपको halwai style बता रहा हूँ, जैसे हलवाई लोग यूज़ करते हैं ये तरीका, और बहुत इजी तरीका होता है हलवाई का। बस हलवाई का जो ये होता है अच्छे से उसको पकाया होता है और बहुत परफेक्टली उसको भूना होता है, इसीलिए उनका जो बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। और होता तरीका सेम ही है। तो ये जब गार्लिक भुन जाए तो इसके अंदर हम डाल देंगे अपनी हरी मिर्चें। तो हरी मिर्च को ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है, हरी मिर्च के साथ ही हम इसको प्याज भी डाल देंगे ताकि प्याज और हरी मिर्च दोनों साथ में भूनते रहें। अगर हरी मिर्च को पहले भून दिया तो फिर प्याज भी डालेंगे तो हरी मिर्च उसके बाद सड़ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने हरी मिर्च और प्याज दोनों डाल दिया है। तो एक बिग साइज़ ऑनियन लिया है मैंने, ज़्यादा बड़ा नहीं, मीडियम साइज़ ही है, ज़्यादा बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है। तो यहाँ पे मैंने अब अपने प्याज को जो धीरे धीरे करके गलाना शुरू कर दिया है और उसको अच्छे से भूनना है जब तक ब्राउन ना हो जाए। तो ये देखिए इसको भूनना स्टार्ट कर दिया। अब यहाँ पे अपने छोले देखते हैं, छोले उबल गए या नहीं, इसको मैं चेक करता हूँ थोड़ा सा। और ये देखिए एक चम्मच से निकाल के एक छोले को अच्छे से पकड़ के हाथ में लेके दबा के देखें, अगर वो अच्छे से उबल चुका है तो यहाँ पे अब गैस का फ्लेम बंद कर दें। तो ये उबल चुके हैं, गैस का फ्लेम बंद कर दिया। अब इसको मैं निकाल, थोड़ा सा पानी निकाल देता हूँ। तो यहाँ पे जो हमारा प्याज है वो भुन रहा है, बहुत ही बढ़िया भुन रहा है, और लेकिन अभी तक भुना नहीं है ये। तो अब ये भुन चुका है। अब इसमें थोड़ा सा मैं डालूँगा, करीब पाँच से दस मिनट लगेंगे आपको इसमें। तो यहाँ पे मेरे पास है हल्दी और लाल मिर्च। तो मैं सिर्फ अभी हल्दी डालूँगा। हल्दी में थोड़ा सा कच्चापन होता है तो इसलिए हल्दी को भूनना ज़रूरी होता है, वो भी तेल में। कुछ लोग होते हैं जो हल्दी को तेल में नहीं भूनते हैं, तो इसलिए उसका कच्चापन होता है तो वो फिर टेस्टी बनता नहीं है। तो हल्दी को भूनना ज़रूरी है। हल्दी को थोड़ा सा भूनने के बाद हम यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर भी डाल देंगे ताकि लाल मिर्च पाउडर भी भुन जाए, ये भी भुना हुआ नहीं होता। और ये धनिया पाउडर तो ऑलरेडी भुना हुआ होता है, या फिर उसको भूनने की ज़रूरत नहीं होती। तो इसको मैं बाद में डालूँगा और बाकी इसको भून लेता हूँ अच्छे से। अभी तक आपने देखा होगा कि मैंने अभी तक पानी नहीं डाला, मैं तेल में ही सिर्फ भून रहा हूँ। अब इसके बाद जब ये भून जाए तब मैं इसमें टमाटर डाल दूँगा। तो मैंने यहाँ पे अपने टमाटर एक सा, एक पीस है टमाटर, एक बिग साइज़, और यहाँ पे मैंने टमाटर को भूनना स्टार्ट कर दिया। थोड़ा सा टमाटर को गलाना है, मतलब बिल्कुल अच्छे से गल जाए। और यहाँ पे हमने आलू को छील लिया है, आलू को मैं यहाँ पे छील के मैश कर लेंगे। तीन चार आलू थे मेरे पास, और आप आलू ज़्यादा भी डाल सकते हो, ऐसी बात नहीं है। ग्रेवी बहुत ज़्यादा थिक करनी है आपको तो ज़्यादा डाल सकते हो। तो आलू को मैश कर लेंगे हम। तो आलू को ये देखिए मैश करके मैं इसी में डाल दूँगा। अब जो हमारा प्याज है वो भुन चुका है अच्छे से, तो जब प्याज अच्छे से भुन जाए तभी आप इसमें डालें। अब इसको अच्छे से मिक्स करें। या तेज़ पत्ता मैं भूल गया था, एक्चुअली तेल में ही डालना होता है, तो कोई बात नहीं, अब मैंने डाल दिया, अभी भी इसका फ्लेवर आ ही जाएगा। तो अब इसको साथ में एक साथ ही इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी तक मैंने पानी नहीं डाला, लेकिन अब आलू को थोड़ा सा हल्का सा रोस्ट करने के बाद आलू को मैं पानी इसके अंदर डालूँगा, और वो भी मैं थोड़ा सा पानी इसमें डालूँगा, ज़्यादा नहीं, पहले मैं थोड़ा सा डालूँगा और ग्रेवी के लिए बाद में इसमें पानी डालूँगा मैं।
तो यहाँ पे ये देखिए, अब इसको अच्छे से भूनना है आलू के साथ। जब ये हो जाता है तो ग्रेवी इसकी जो है वो बहुत ज़्यादा थिक हो जाएगी। तो अब आलू की सब्ज़ी इस टाइम पे रेडी है, अगर आलू की खाना चाहो तो। तो ये देखिए मैंने धनिया पाउडर, गरम मसाला मिक्स है इसमें, थोड़ा सा गरम मसाला है बस, तो उसको मैंने साथ में डाल दिया ताकि आलू के साथ में ये भी भुन जाए। तो क्योंकि इसको ज़्यादा नहीं भूनना होता, क्योंकि मसाले तो हमारे भून चुके हैं, और आलू को हम थोड़ा सा भूनेंगे जब तक तेल सेपरेट ना होने लग जाए। तो देखिए तेल सेपरेट होने लग गया, साइड्स में आप देख सकते हैं। तो पानी ऑलमोस्ट सूख ही गया है, तो तेल है जो अलग-अलग होने लग गया है, यहाँ पे देख सकते हैं आप। ये देखिए अब तेल बिल्कुल ऊपर ऊपर आने लग गया है इसके, बिल्कुल ऊपर आ चुका है तेल, और आलू अच्छे से पक चुके हैं इसके अंदर, यानी कि इसके अंदर भून चुके हैं। अब यहाँ पे हम अपने छोले डाल देंगे। छोले में आप उतना ही पानी रखें, बाकी पानी निकाल दें जितने की आपको ग्रेवी चाहिए, जितने की आप थिक चाहिए आपको, या फिर जितनी पतली चाहिए उतना ही पानी रखें। तो मैंने थोड़ा सा ज़्यादा पतला किया है, ज़्यादा नहीं, तो मीडियम रखा है, क्योंकि मुझे ये खाना है चावल के साथ, तो इसीलिए थोड़ा सा ग्रेवी या तरी होनी ज़रूरी है। तो इसको आप और भी ज़्यादा थिक रख सकते हैं, या आपको भटूरे के साथ खाना है या फिर और किसी के साथ खाना है, पूरी के साथ खाना है, तो इसको थोड़ा सा और थिक रख लीजिए, पानी कम डालिए। छोले का पानी और निकाल दीजिए। छोले में आंवला वगैरह सब कुछ था तो इसीलिए मैंने उसका पानी फेंका नहीं। और यहाँ पे मैं लास्ट में कसूरी मेथी डाल दूँगा। अभी एक चीज़ मैं और भूल रहा हूँ, यहाँ पे चना मसाला मेरे पास है, तो एक चम्मच डाल दूँगा मैं चना मसाला। तो ये देखिए चना मसाला डालने के बाद अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अभी तक मैंने एक और चीज़ नहीं डाला, मैंने अभी तक इसमें नमक नहीं डाला है। नमक इसलिए नहीं डाला था मैंने क्योंकि मैंने छोले में ऑलरेडी ऐड किया था। और ये देखिए एक और चीज़ हमारे पास है, यह है रेड कलर। रेड कलर हलवाई ऐड करते हैं, ये एक्चुअली हलवाई का सीक्रेट है क्योंकि वो रेड कलर ज़रूर ऐड करते हैं छोले में कलर अच्छा दिखाने के लिए। तो मैं halwai style ही बना रहा हूँ ना, तो बिल्कुल halwai style ही बना रहा हूँ, तो मैं भी ऐड कर देता हूँ। तो देखिए बिल्कुल हलवाई जैसा कलर आ चुका है। तो अब इसको दो से तीन मिनट पकाना है, ज़्यादा नहीं। और इसके बाद आप इसमें गार्निशिंग के लिए कोई भी चीज़, धनिया वगैरह इसमें डाल सकते हो, और पतली पतली स्लाइसेस में काट के इसके ऊपर से अदरक भी डाल सकते हो। तो ये अब इस टाइम बिल्कुल रेडी है। मैंने इसमें नमक डाल दिया है। नमक मैंने इसलिए नहीं डाला था पहले क्योंकि छोले में मैंने काफ़ी नमक ऐड किया था, तो वहाँ पे मैं इसको चेक करके फिर दोबारा मैंने यहाँ पे नमक डाला है।
तो ये देखिए अब इस टाइम पे ये बिल्कुल रेडी है और उसको बस दो मिनट ही पका लेना है। दो मिनट पकाने के बाद आप थिकनेस अपने हिसाब से रख सकते हो और उसके बाद ये बिल्कुल रेडी है। तो मैंने यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। अब इसको एंजॉय कर सकते हो। यहाँ पे मैंने गार्निशिंग के लिए हरा धनिया और पतले स्लाइसेस में काट के जूलियंस अदरक डाल दिया है।
तो गाइस वीडियो आपको कैसी लगी? वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, नहीं अच्छी लगी तो डिसलाइक कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहे। Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट।